हेलो फ्रेंड्स, मेरे यूट्यूब चैनल में आपका एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं आपको चेहरे के दाग धब्बों को दूर करके चेहरे को ग्लोइंग बनाने का, साथ ही चेहरे की त्वचा को गोरा बनाने का एक Effective Home Remedy बताने जा रही हूँ। इसके इस्तेमाल से आपकी त्वचा में काफी निखार आएगा, साथ ही आपकी त्वचा बहुत ज्यादा ग्लोइंग होगी और सॉफ्ट स्मूथ हो जाएगी। खास करके सर्दियों में यह नुस्खा आपकी त्वचा को बहुत ही ज्यादा खूबसूरत बनाएगा, आपकी त्वचा को ड्राई होने से बचाएगा और आपकी त्वचा की बारीक लाइनों को भी दूर करेगा। लेकिन इससे पहले आपसे रिक्वेस्ट है, मेरे चैनल को पहली बार देख रहे हैं तो जल्दी से सब्सक्राइब कर ले, बेल बटन को जरूर क्लिक कर लेना वीडियोस को नोटिफिकेशन पाने के लिए। तो चलिए शुरू करते हैं। सर्दियों में अक्सर हमारी त्वचा रूखी हो जाती है, साथ ही हमारी त्वचा पर ग्लो नहीं होता है, लेकिन इस नुस्खे के इस्तेमाल से आपकी त्वचा ग्लोइंग होगी, सॉफ्ट और स्मूथ भी होगी। इसके लिए सबसे पहले आपको लेना होगा कॉफी। कॉफी हमारी त्वचा को निखारने में काफी मदद करता है, साथ ही इसके इस्तेमाल से आपकी त्वचा के दाग धब्बे भी दूर होंगे और आपकी त्वचा का ग्लो भी बढ़ेगा। आपको कॉफी का पाउडर लेना है इस तरह से। अब इसमें आपको मिक्स कर लेना है थोड़ी सी मात्रा में नींबू का रस, यानी कि लेमन जूस। लगभग आधा चम्मच आपको इसमें नींबू का रस मिक्स कर लेना है। इसकी बीजों को आप अलग निकाल लें। नींबू हमारी त्वचा को नेचुरली ब्लीच करता है, जिससे हमारी त्वचा में काफी निखार आता है। इसके अलावा यह त्वचा के दाग धब्बों को मिटाने में काफी मदद करता है। नींबू के इस्तेमाल से आपकी त्वचा ग्लोइंग होती है। अब इसमें आपको मिक्स कर लेना है शहद। शहद हमारी त्वचा को मॉइस्चराइज करता है, साथ ही हमारी त्वचा को ग्लोइंग भी बनाता है। एक चम्मच आपको इसमें शहद मिक्स कर लेना है। इसे आपको अच्छे से मिक्स करना है और एक स्मूथ आप पेस्ट आपको तैयार कर लेना है। अब इस पेस्ट को आप अपनी त्वचा पर अच्छी तरह से लगाएं। चेहरे के साथ साथ इसे अपने गर्दन पर भी लगाएं। इसे लगभग 20 से 25 मिनट के लिए लगा के छोड़ दें। फिर आप हल्की गुनगुने पानी से अपने चेहरे को धो लें। इसका इस्तेमाल हफ्ते में तीन बार जरूर करें। इसे चाहे आप रोजाना इस्तेमाल कर सकते हैं। यह बहुत ही ज्यादा इफेक्टिव है। इसके इस्तेमाल से आपकी त्वचा में बहुत ज्यादा निखार आएगा, त्वचा के दाग धब्बे भी दूर होंगे और आपकी त्वचा बहुत ज्यादा सॉफ्ट, स्मूथ और ग्लोइंग हो जाएगी। अगर मेरी ये वीडियो आपको अच्छी लगी तो प्लीज इसे लाइक और शेयर जरूर करें। साथ ही मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं अगली वीडियो में।